आपके बल्ले में कुछ है क्या? रोहित शर्मा से अंपायर ने पूछा मजेदार सवाल, हिटमैन ने हंसते हंसते खोला राज। world cup 2023 में भारत पाकिस्तान का मुकाबला हुआ और भारत ने इस मुकाबले में सात विकेट से जीत हासिल की। इस मुकाबले में भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने शानदार पारी खेली। भले रोहित शर्मा शतक से चूक गए, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ ऐसे शानदार शॉट जड़े जिसे देखकर एम्पायर तक हैरान रह गया। रोहित शर्मा ने तिरसठ गेंद पर छियासी रनों की धुआंधार पारी खेली। इस दौरान हिटमैन ने छह चौके और इतने ही गगनचुंबी छक्के लगाए। जब रोहित शर्मा मैदान पर अपने बल्ले से आतिशबाजी कर रहे थे तो मैदान पर मौजूद एम्पायर भी उनके लंबे लंबे छक्के देखकर हैरान रह गए थे। मैच के दौरान एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें रोहित शर्मा एम्पायर मराइस को अपने डोले दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। फैंस यह जानने को बेहद इच्छुक थे कि रोहित ने ऐसा क्यों किया। अब भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने इस पूरी बातचीत का खुलासा किया है। हार्दिक पांड्या ने जब रोहित शर्मा से उस डोले दिखाने वाले सेलिब्रेशन के बारे में पूछा तो भारतीय कप्तान ने कहा, वो मुझे पूछ रहा था कि इतना लंबा छक्का कैसे मारते हो, ये तेरे बैट में कुछ है। मैंने कहा बैट में कुछ नहीं है, पावर है। रोहित शर्मा इस world cup में जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ओपनिंग मुकाबले में भले ही वह अपना खाता नहीं खोल पाए, मगर उसकी कमी उन्होंने अगले दो मैच में पूरी कर दी। अफगानिस्तान के खिलाफ दिल्ली के अरुण जेटली मैदान पर रोहित ने 131 रनों की धुआंधार पारी खेली और फिर अब पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने छियासी रन बनाए। रोहित शर्मा के बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।